Eknath Shinde ने बार बार Uddhav Thackeray पर आरोप ये लगाया है कि वो सत्ता के लिए बाला साहेब ठाकरे की विचारधारा से समझौता करते आए हैं। अब इसी तरह से आरोप भारतीय जनता पार्टी भी पिछले 2.5 वर्षों में Uddhav Thackeray पर लगाती हुई आई है। कई मंचों पर Uddhav Thackeray हिंदुत्व पर, विचारधारा पर, अपनी राजनीति पर सफाई पेश भी कर चुके हैं।
शिवसेना म्हणाल तर शिवसेना आणि हिंदुत्व हे दोन घट्ट एकमेकामध्ये गुंफलेले जोडलेले हे शब्द आहेत. शिवसेना कदापि हिंदुत्वापासून आणि हिंदुत्व कदापि शिवसेनेपासून दूर होऊ शकत नाही, कारण शिवसेना प्रमुखांनी जो एक कानमंत्र दिलेला आहे की हिंदुत्व हा आमचा श्वास.
उद्धव कहते हैं ये वही Bal Thackeray की विरासत वाली शिवसेना है, लेकिन उन्हीं की पार्टी आज के दौर की सियासत में Bal Thackeray की विचारधारा को गैर जरूरी बताने में हिचकिचाती नहीं। इसमें कोई शक नहीं, Bal Thackeray और Uddhav Thackeray की सियासत के बीच एक लंबा अंतराल है, राजनीति भी बदली है। इतने दिनों में कई बुनियादी बदलाव ऐसे भी हैं जो दोनों के बीच का अंतर स्पष्ट करते हैं। कांग्रेस की राजनीति के खिलाफ Bal Thackeray ने शिवसेना की स्थापना की थी। उनके भाषणों और बयानों में कांग्रेस के खिलाफ हमेशा कड़वाहट झलकती थी।
त्यावेळेला रस्त्यामधले नमाज आम्ही पडल्या बंद केल्याशिवाय राहणार नाही. धर्म असा असावा लागतो की तो राष्ट्र विकासाच्या आड येता कामा नये.
Uddhav Thackeray मुख्यमंत्री बने तो कांग्रेस के समर्थन से बने।
मला वाटतं क्रांतीवीरामध्ये एक वाक्य घेतले ते, अरे एक मच्छर एक मच्छर आदमी को हिजड़ा बनाता है. काँग्रेस पक्षामध्ये एखादा चावायचं तरी कोणाला?
महाराष्ट्र को स्टेबिलिटी के लिए तीन लोगों को एक साथ आना पड़ा। पवार साहब ने लीडरशिप की उसमें।
I am a Hindu, a mad, mad Hindu.
पहले मराठी अस्मिता और बाद में हिंदुत्व को लेकर जिस तरह से Bal Thackeray मुखर रहते थे, उन्हें कई धड़ों में हिंदू हृदय सम्राट कहा जाने लगा था। जिन बातों को राजनीति के हिसाब से कोई भी बोलने से कतराता था, Bal Thackeray खुले मंचों से खुलकर बोला करते थे। Uddhav Thackeray के दौर में हिंदुत्व की परिभाषा भी नई नजर आई।
जोपर्यंत तुम्ही हिंदुत्व सोडत नाही तोपर्यंत शिवसेना तुमच्या सोबत आहे. नक्की.
तो देखो, उनका देश मिल गया, हमारा देश का दूसरा टुकड़ा है ये। उनका खुद का देश मिलने के बाद भी इधर क्यों आ रहे तुम हिंदुस्तान में, हमारी तकलीफें क्यों बढ़ा रहे?
हे कुठले आले घंटाधारी हिंदुत्ववादी? घंटाधारी हिंदुत्ववाद्यांनी आम्हाला गदाधारी हिंदुत्ववाद्यांनी हिंदुत्व शिकण्याच्या भानगडीत पडू नये. आमचं हिंदुत्व हे गदाधारी हिंदुत्व आहे.
उद्धव की सहयोगी कांग्रेस के लिए हिंदुत्व की परिभाषा और भी अलग रही, लेकिन उद्धव ने उसे भी स्वीकार किया जो Bal Thackeray के मिजाज से मैच नहीं खाता था।
देश की राजनीति में आज दो शब्दों की टक्कर है। एक शब्द हिंदू, दूसरा शब्द हिंदुत्ववादी, और इनका मतलब बिल्कुल अलग है। मैं हिंदू हूं मगर हिंदुत्ववादी नहीं हूं। महात्मा गांधी हिंदू, गोडसे हिंदुत्ववादी, चाहे कुछ भी हो जाए हिंदू सच को ढूंढता है।
वैसे हाल ही में हनुमान चालीसा और अजान विवाद के बीच नवनीत राणा की गिरफ्तारी के बाद शिवसेना की नीतियों पर जोरदार बहस हुई थी। इसी तरह पालघर में संतों की हत्या के बाद भी उद्धव के हिंदुत्व पर सवाल खड़े हुए थे।
इस प्रकार से पुलिस ने इसमें रोल किया है, क्या पुलिस पर कोई दबाव है कि इस प्रकार से लोगों को एक्ट करने दिया जाए? इसका भी जवाब मिलना चाहिए। और इसलिए मुझे लगता है कि इसकी हाई लेवल इंक्वायरी करते हुए कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए।
Bal Thackeray के दौर में शिवसेना का हिंदुत्व बीजेपी के साथ मिलकर महाराष्ट्र से बाहर भी शिवसेना की एक छवि बनाता था। Bal Thackeray तब वो भी कह जाते थे जो राजनीति की परिभाषाओं से मैच नहीं करता था, लेकिन उनकी हिंदू नेता की छवि मजबूत होती जाती थी।
I mean it that you always branded us as Hitlers and this and that. What about the Muslims? When they lock out the people in Jogeshwari and they burn the building where all the Hindus died, nobody shed a tear for them.
कधीही शिवसेना प्रमुखांनी इस्लाम किंवा मुसलमानाचा मुसलमान म्हणून द्वेष करा, त्याला तोडा फोडा झोडा हे आपल्याला सांगितले कधी? सांगूच शकत नाही. कारण शिवाजी महाराज की जय म्हटल्यानंतर जय छत्रपती शिवाजी महाराज, कुराण सापडल्यानंतर सुद्धा त्याचा मान ठेवत होते. ते संस्कार आमच्यावरती झालेले आहेत. आम्ही दुसऱ्या धर्माचा द्वेष करत नाही. अनेकदा शिवसेना प्रमुखांनी सांगितलेलं आहे की प्रत्येकाने आपला धर्म हा आपल्या घरात ठेवायचा आणि घराबाहेर जेव्हा आपण पाऊल टाकतो तेव्हा हा देश हाच माझा धर्म हे समजून बाहेर पाऊल टाकायचं.
शिवसेना की अगर अब तक की राजनीति को देखा जाए, राम मंदिर आंदोलन, बाबरी ढांचे का ढाया जाना और उसके बाद मुंबई में बम धमाके, इसके बाद शिवसेना ही नहीं पूरे देश की राजनीति की दिशा बदल गई थी। Bal Thackeray का सबसे आक्रामक रूप तब मंदिर और हिंदुत्व दोनों को लेकर नजर आया था।
आंदोलन का क्या सवाल है? चलो गवर्नमेंट ले आइए दिल्ली में, सेंट्रल गवर्नमेंट, और वो हिम्मत नहीं कहे बताएं तो हमें उनके खिलाफ भी लड़ना पड़ेगा। कोई भी हो, वो बीजेपी की गवर्नमेंट हो तो भी मैं लड़ूंगा। हम लिख देंगे वो एजेंडा, हम लिखेंगे काशी और मथुरा का नाम।
अब जबकि मंदिर निर्माण हो रहा है तब Shiv Sena की राजनीति में एक खामोशी है। Bal Thackeray बाबरी ढांचे के विध्वंस की स्थितियों के लिए Shiv Sena को ही क्रेडिट दिया करते थे। उद्धव की Shiv Sena के लिए वैसा नहीं है।
मानो कि भाई बाबरी मस्जिद गिराने के बाद इनको तकलीफ होती है तो विस्फोट की बात क्या करें, कैसे करें? भाई ये हमारे देश की बात है, यानी कि जो हमारी भावनाएं हैं राम और कृष्ण के बारे में, तो ये एक अयोध्या, काशी और मथुरा, बाकी कुछ नहीं चाहिए हमको, रख दो आपके पास।
Bal Thackeray ने सैकड़ों बार खुद को सत्ता का रिमोट थामने वाला बताया और वो खुद को किंग मेकर कहा करते थे। उद्धव ने सत्ता का रास्ता पकड़ा और गठबंधन की नीतियों के साथ आगे बढ़े। आरोप घर के अंदर से भी Shiv Sena की मूल विचारधारा से मुंह फेर लेने के लगे।
135 मस्जिदों के ऊपर सुबह 5 बजे के पहले जो सुप्रीम कोर्ट ने जो बताया वो नियम तोड़कर 135 मस्जिदों के ऊपर सुबह अजान लगाई गई लाउड स्पीकर के ऊपर। मैं पूछ रहा हूं महाराष्ट्र की पुलिस को, इन 135 मस्जिदों के ऊपर आप कौन सी कार्रवाई करने वाले हैं? आप हमारे कार्यकर्ताओं को पकड़ रहे हैं और इनके ऊपर कौन सी कार्रवाई कर रहे हैं?
अब Eknath Shinde गुट की आपत्तियों में उद्धव पर सबसे बड़ा आरोप Bal Thackeray की Shiv Sena को सत्ता के लिए खत्म करने का है। पार्टी का अस्तित्व और पार्टी पर दावेदारी सबका स्वरूप बदल रहा है।